Good morning everyone, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। केंद्रीय बजट 2024-25 आ गया है। आज की इस वीडियो में जानेंगे बजट क्या है, बजट का इतिहास के बारे में जानेंगे, अंतरिम बजट क्या है, बजट पारित होने की प्रक्रिया के संदर्भ में जानेंगे और बजट 2024-25 की जो विशेषताएं रहेंगी उनके बारे में विस्तृत में चर्चा करेंगे। चलिए तो अपने टॉपिक की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले तो जानते हैं कि बजट होता क्या है। बजट जो है, संविधान में बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण कहा गया है। बजट को भारतीय संविधान में वार्षिक वित्तीय विवरण कहा गया है। अगर इसको दूसरे शब्दों में कहा जाए तो संविधान में बजट का कहीं भी, बजट शब्द का कहीं भी उल्लेख नहीं है। यह जो वार्षिक वित्तीय विवरण का जो प्रचलित नाम है, इसी का उल्लेख संविधान के अनुच्छेद 112 के अंतर्गत किया जाता है। तो बजट होता क्या है? बजट आपका वित्तीय वर्ष के दौरान, मतलब वित्तीय वर्ष के दौरान भारत सरकार की अनुमानित प्राप्तियों और खर्चों का विवरण होता है। जैसे आपका वित्तीय वर्ष क्या है, अभी वित्तीय वर्ष आपका एक फरवरी से शुरू हो गया है, तो ये जो आपका वित्तीय वर्ष है उसमें अनुमानित प्राप्तियों और खर्चों का एक विवरण दिया जाता है। अभी प्रेजेंट में तो आपका अंतरिम बजट पेश किया गया है, अभी आपका तो पूर्ण बजट पेश नहीं किया गया है क्योंकि इसमें कोई आपको विवरण और घोषणाएं नहीं की गई है, क्योंकि अभी चुनाव आने वाला है, तो उसके कारण आपका अभी ये पूर्ण बजट ना आके ये अंतरिम बजट आया हुआ है। अब जानते हैं कि निर्मला सीतारमण जी के बारे में कि इन्होंने अभी तक कुल कितने बजट पेश किए हैं। तो निर्मला सीतारमण जी ने अभी तक छः बजट पेश किए हैं, जो कि आपके इस कार्यकाल में जो आपका 2019 से 24 के बीच में चला, जिसमें उन्होंने एक अंतरिम बजट पेश किया हुआ था और छः और पांच बजट उन्होंने पूर्ण बजट पेश किए हुए हैं। इन्हीं के नाम पर जो आपकी निर्मला सीतारमण जी हैं, इन्हीं के नाम पर सबसे लंबी स्पीच जो कि भारत के इतिहास में सबसे बड़ा भाषण था, जो दो घंटे कितना दो घंटे बयालीस मिनट का था और दो घंटे बयालीस मिनट का, और इसी के साथ ही इनका जो अभी आ, कल एक फरवरी को जो आपका बजट पेश किया गया उसमें सबसे छोटी स्पीच देने का रिकॉर्ड भी इन्हीं के नाम हो गया, जो इन्होंने अंठावन मिनट का दिया हुआ है। तो इनके संदर्भ में चलिए तो अब जान लेते हैं इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को कि इतिहास में देखते हैं कि सबसे पहले बजट किसके द्वारा पेश किया गया था। तो आपको बता दें कि जो ब्रिटिश भारत का पहला बजट है वह 1860 में जेम्स विल्सन के द्वारा पेश किया गया था। तो ब्रिटिश भारत का पहला बजट कब पेश किया गया? 1860 में जेम्स विल्सन के द्वारा। फिर स्वतंत्र भारत का आज़ादी का पहला जो बजट पेश किया गया था स्वतंत्र भारत का, वह आपका उन्नीस सौ सैंतालीस में षणमुखम शेट्टी के द्वारा पेश किया गया था, जो कि आज़ाद भारत के पहले वित्त मंत्री भी थे। पहले वित्त मंत्री षणमुखम शेट्टी, उनके द्वारा उन्नीस सौ सैंतालीस में बजट को पेश किया गया था। फिर आता है कि आपका रिपब्लिक भारत का पहला बजट कौन सा रहा है, तो आपके रिपब्लिक भारत का जो बजट था वह 1950 में जॉन मथाई के द्वारा पेश किया गया था। तो 1950 में किसके द्वारा पेश किया गया था? जॉन मथाई के द्वारा इस बजट को पेश किया गया था 1950 का, जो कि आपके गणतंत्र भारत या रिपब्लिक भारत का था।
आप जानते हैं कि सर्वाधिक बार जो बजट पेश किया करने वाले व्यक्ति कौन रहे? तो सर्वाधिक बार जो बजट पेश करने वाले वित्त मंत्री रहे हैं वह मोरारजी देसाई रहे। और इसमें आप जानते हैं कि अब सर्वाधिक, जैसे सर्वाधिक बार इसको देख लिया तो अब होगी कि सर्वाधिक बार महिला कौन, मतलब पहली महिला कौन रही जो वित्त मंत्री के तौर पर आपका बजट पेश किया। तो आपकी जो इंदिरा गांधी थी वह पहली महिला है, क्योंकि इन्होंने प्रधानमंत्री के पद पर रहते हुए भी उनको अतिरिक्त प्रभार मंत्री, वित्त मंत्री का दर्जा दिया गया था। तो उनके द्वारा पहला इंदिरा गांधी का बजट पेश किया गया था, इंदिरा गांधी के द्वारा बजट पेश किया गया था। और जो पूर्णकालिक कार्यकाल के अंतर्गत जो बजट पेश करने वाली पहली महिला बनी हुई है वो आपकी निर्मला सीतारमण जी हैं, जो कि पूर्णकालिक बजट इनके द्वारा पेश किया गया। और इन्होंने कुल कितने बजट पेश किए हैं? इन्होंने अभी तक कुल छः बजट पेश किए हैं, जिसमें एक आपका अंतरिम बजट हो गया और पांच इनके फुल बजट पेश किए गए। और जो आ, उन 2019 में जो बजट पेश किया गया था वो पीयूष गोयल के द्वारा पेश किया गया था, क्योंकि उस टाइम पे जो वित्त मंत्री थे वह अरुण जेटली थे, तो उनकी तबीयत खराब होने के कारण पीयूष गोयल ने ये बजट पेश किया हुआ था। चलिए तो आप सबसे पहले तो जान लेते हैं कि अंतरिम बजट होता क्या है। अंतरिम बजट का बार बार प्रोनाउंसिएट हो रहा है कि इलेक्शन आने वाला है, अंतरिम बजट पेश किया गया है, तो इसके संदर्भ में जानते हैं कि आखिर अंतरिम बजट होता क्या। अंतरिम बजट जो होता है वह नई सरकार के गठन और फिर उसकी ओर से बजट पारित किए जाने तक की खर्च की अनुमति होती है। मतलब कि नई सरकार के गठन और फिर उसकी ओर से बजट पारित करने के तक की खर्च की अनुमति होती है, क्योंकि आपका चुनाव होने वाला है। चुनाव आपका होगा अभी अप्रैल मई में आपका चुनाव होगा, और वो आपका जब इसकी जो मई तक आपका रिजल्ट आएगा और उसके बाद जो जून जुलाई में आपका बजट चलेगा। जून जुलाई में जब आपका बजट पेश किया जाएगा तो वह मार्च तक चलेगा, मतलब कि जो नेक्स्ट आपका सत्र आएगा तब तक चलेगा। तो जो नई सरकार आएगी वो अपना बजट फिर से प्रस्तुत करेगी, वो भी जून जुलाई में। तो अभी फिर से इलेक्शन होने वाले हैं, जो आपके अप्रैल मई में इलेक्शन होंगे, तो आपको बस जो अभी जो ब्यौरा दिया गया है वो एक साल में क्या किया गया, क्या घोषणाएं हुई, कितना क्या रेशियो पहुंचा, उस सब का ब्यौरा दिया गया, ना कि अभी पूर्ण बजट पेश किया गया। पूर्ण बजट आपका चुनाव के बाद जो कि आपके जून जुलाई में पेश किया जाएगा और जो आपके नेक्स्ट सत्र तक चलेगा। अब आता है कि इस बजट में नई सरकार के बजट आने तक खर्च और आय का ब्यौरा दिया जाता है, आपको ब्यौरा दिया जाता है। यह एक नए बजट के आने तक के लिए एक अस्थायी प्रावधान होता है और इसी के चलते इसे अंतरिम बजट कहा जाता है। यह एक अस्थायी प्रावधान के तौर पर होता है जिसे इसे अंतरिम बजट कहा जाता है। अब आता है कि आपका जैसे अब पहले बजट सत्र जो होता था, पहले आपका 28 फरवरी मतलब कि फरवरी माह के अंतिम कार्य दिवस में बजट को पेश किया जाता था, लेकिन ये था 2014 के पहले। लेकिन 2014 के बाद से इसमें बजट पेश करने की प्रक्रिया में संशोधन किया गया कि ये फरवरी माह के पहले सप्ताह, पहले कार्य दिवस में इसको पेश किया जाने लगा। इसका फ़ायदा क्या हुआ? अगर ये एक महीने डिले किया गया, मतलब एक महीने आगे बढ़ाया गया, तो इसका क्या फ़ायदा हुआ? जैसे आपका अट्ठाईस उनतीस फरवरी को बजट पेश होता था, इसकी पारित होने की जो प्रक्रिया होती थी वह चलती थी एक मई एक तक चली जाती थी, लेकिन जो आपका नया साल होता था वह एक अप्रैल तक को नया साल को होता था, तो उसके कारण आपका जो काम होता था वो काफ़ी डिले चलता था। तो उसके कारण अगर ये एक महीने पहले हो जाएगा तो जो आपका नया सत्र, अप्रैल से जो आपका नया सत्र होता है तो उसमें जो कार्य दिवस होगा तो उसमें हर एक चीज़ पहले से मेंशन हो जाएगी। तो उसका ये फ़ायदा रहेगा कि आपका जो बजट पारित किया गया है इसके संदर्भ में ये फ़ायदा है। चलिए तो जानते हैं कि बजट पारित होने की प्रक्रिया के बारे में कि बजट जो पारित होता है, बजट को पारित होने की छह प्रक्रियाएं मेजर होती है। पहली तो ये होती है कि बजट का प्रस्तुतिकरण करती है, जैसा कि अभी वित्त मंत्री की जी के द्वारा किया गया। फिर होता है इस पर आम बहस की होती है, आम बहस होने के बाद विभागीय समितियों द्वारा इसकी जांच की जाती है। फिर अनुदान की मांग पर मतदान होता है, उसके बाद विनियोग विधेयक पारित होता है और वित्त विधेयक का पारित होना होता है। तो इस तरीके से आपका बजट की प्रक्रियाएं चलती हैं। चलिए तो यहाँ पर यहाँ पर हमने ये इससे रिलेटेड टॉपिक फिनिश किया। अब पढ़ते हैं अपना जो अभी बजट 2024-25 में जो कि आपका अंतरिम बजट पेश किया गया है उसके बारे में। सबसे पहले तो बजट 2024-25 की जो विशेषता आती है, जो पहली वाली विशेषता है कि इसमें कहा गया है कि दो हज़ार सैंतालीस के तक विकसित भारत के संदर्भ में, कि दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित भारत के संदर्भ में इस संकल्पना को दिखाया गया है कि इसकी जो परिकल्पना होगी वह आपकी परिकल्पना प्रगति, आधुनिक अवसंरचना और सभी के लिए अवसर के एक सुसंगत समृद्ध भारत के संदर्भ में इसको विकसित किया गया है और इसी की तर्ज पर इसको प्रस्तुत किया गया। इसका जो विकास मंत्र दिया गया है इसमें पहले नंबर पर तो आपका सबका साथ सबका विकास है, जिसमें सभी का व्यापक विकास हुआ। इसमें फिर उसके बाद आपका सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास जुड़ गया। अब इसमें सबका प्रयास के समर्थन के लिए जनसांख्यिकी, लोकतंत्र विविधता इसके आगे बढ़ी और इसमें जो आपका विकसित भारत एट the rate दो हज़ार सैंतालीस इसका ये व्यापक एक तौर पर एक लक्ष्य रखा गया। चलिए तो इसके संदर्भ में और भी अन्य जानकारी को जानते हैं। जैसे फिर आता है जनकेंद्रित विकास के संदर्भ में। जनकेंद्रित विकास के संदर्भ में बजट में क्या प्रावधान किए गए हैं, जैसे कि सभी प्रकार की अवसंरचना जैसे भौतिक, डिजिटल, सोशल का ठोस विकास होना, डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर, औपचारीकरण और वित्तीय समावेशन को बढ़ावा मिलना, जीएसटी द्वारा आधार को गहनता और विस्तार की प्राप्ति हुई है। फिर सुदृढ़ वित्तीय बचत क्षेत्र में बचत ऋण और निवेश को वापस पटरी पर लौटे हुए हैं और G I F T I A F S T अर्थव्यवस्था में वैश्विक पूंजी और वित्तीय सेवाओं को मजबूत द्वार मिला है। मुद्रास्फीति का सक्रिय प्रबंधन किया गया है। देश के सभी भाग जो कि आर्थिक विकास में सक्रिय भागीदार बन रहे हैं। तो ये बजट के संदर्भ में प्रमुख प्रावधान दिए गए। अब आता है इसमें कि भारत और जीडीपी के विकास दर की प्रक्रिया को संदर्भ में समझ लेते हैं, जो कि आपके डॉलर के रूप में दिखाई गई है।
इसमें जो फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार उनतीस तक का ये दिखाया गया है कि आपका 2024 से 2029 तक का, और ये जो आपका डेटा है जो आपका प्रेजेंट का ही डेटा है जो 2023 तक का इन्होंने बताया गया है, जो कि इतना रीच किया हुआ है। कितना रीच किया हुआ है ये 15 प्लस मतलब कि ये 17 18 पर गया है आपका इंडियन डॉलर जीडीपी ग्रोथ में, और आपका ये वर्ल्ड के तौर पे गया हुआ है ये 15 के 12 13 के आसपास से गया हुआ है। चलिए तो जानते हैं इसके प्रमुख क्षेत्रों के बारे में। प्रमुख क्षेत्रों के संदर्भ में पहला आता है आपका गरीब कल्याण और देश के विकास के संदर्भ में। गरीब कल्याण और देश के विकास के संदर्भ में इन्होंने डीबीटी से दो दशमलव सात लाख करोड़ रुपए की बचत हुई है, फिर डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर से, फिर 25 करोड़ रुपए का लोग बहुआयामी गरीबी से बाहर आए हुए हैं और पीएम स्वनिधि के तहत अठहत्तर लाख रेहड़ी पटरी वालों को ऋण सहायता प्राप्त हुई है। इसके संदर्भ में है जो कि गरीब कल्याण और देश कल्याण के संदर्भ में जो इसके प्रमुख क्षेत्र के अंतर्गत पहला क्षेत्र आता है, जिसमें गरीबी की प्रतिशत की कमी को बताया गया है कि आपका 2005-6 में जो गरीबी थी वह पचपन दशमलव तीन परसेंट थी। फिर आपका यहाँ पर जो दो हज़ार तेरह चौदह में उनतीस दशमलव दो, दो हज़ार पंद्रह सोलह में चौबीस दशमलव नौ, फिर आता है आपका दो हज़ार उन्नीस से इक्कीस में पंद्रह, और आपकी जो अभी प्रेजेंट में है वह दो हज़ार बाईस तेईस में ग्यारह दशमलव तीन परसेंट है। तो आपकी इतनी कमी आई हुई है जो इसको आपको एक रेशियो के तौर पर दिखाया गया। अब इसके प्रमुख क्षेत्र के अंतर्गत दूसरा क्षेत्र आता है युवाओं के सशक्तिकरण के संदर्भ में। युवाओं के सशक्तिकरण के संदर्भ में देखा जाए तो यह एक दशमलव चार करोड़ युवाओं को कौशल भारत मिशन के तहत प्रशिक्षण प्राप्त हुआ है। युवाओं की उद्यमी बनाने की आकांक्षाओं को बढ़ावा देते हुए पीएम मुद्रा योजना के तहत तैंतालीस करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं, जिसमें आता है कि आपका जो 2024-25 में आपका जो दिया गया है वह तेईस चौबीस में चार हज़ार करोड़ रुपए अनुमानित था और इसमें चौबीस पच्चीस के लिए छः हज़ार पचास रुपये अनुमानित किया गया। अब आता है इसके और सेक्टर देख लेते हैं कि इसमें क्या क्या इसमें इम्प्रूव हुआ है। जैसे आपके 2014 में जो एम्स थे वह 16 थे, अभी 2023 में आपके 23 हो गए। फिर आता है आपका आई I T A है, फिर आता है आपका एम्स जो कि 2014 में 7 थे और 2022 में आपके 22 हुए हैं। फिर आता है आपका विश्वविद्यालय जो कि 2014 में आपके सात सौ तेईस थे और अभी जो प्रेजेंट में जो दो हज़ार तेईस में एक हज़ार एक सौ तेरह इनकी संख्या है। अब प्रमुख क्षेत्रों के अंतर्गत आते हैं आपके किसान, अन्नदाता और कल्याण के बारे में। किसान अन्नदाता और कल्याण के संदर्भ में देखा जाए तो पीएम किसान के तहत ग्यारह दशमलव आठ करोड़ किसानों को प्रत्यक्ष वित्तीय सहायता प्राप्त हुई है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत चार करोड़ किसानों को फसल बीमा दी गई है। तीन लाख करोड़ रुपए के व्यापारिक वॉल्यूम का समर्थन करने वाले ई एन ए एम के तहत तेरह सौ इकसठ, एक हज़ार तीन सौ इकसठ मंडियों का समेकन किया गया है। तो इसके संदर्भ में है। अब जानते हैं इसमें गेहूं और चावल की खरीद को बढ़ाने के संदर्भ में। जैसे गेहूं और चावल की जो खरीद बढ़ाई गई है ये लाख मीट्रिक टन में दिया गया है कि गेहूं के संदर्भ में 2020-21 में आपकी 30 लाख मीट्रिक टन थी, 2021-22 में 29 लाख मीट्रिक टन, 2022-23 में 28 लाख मीट्रिक टन और 2023-24 में आपकी अट्ठ-, अड़तीस लाख मीट्रिक टन होने की संभावना है। मतलब कि एक अनुमान दिया गया है। फिर आता है आपका गेहूं के संदर्भ में। गेहूं के संदर्भ में आता है कि 2020-21 में आपका 390 लाख मीट्रिक टन था, 21-22 में 433 मीट्रिक टन था, फिर आता है 22-23 में 188 और 23-24 में आपका दो सौ बासठ लाख मीट्रिक टन रहा है। अब आएगा आपका नारी शक्ति के संदर्भ में, इसमें क्या सुधार हुआ है और इसमें कितना रुपये आवंटित किया गया था, कितनी योजनाएं किस तरीके से वृद्धि हुई है, क्या इसका आउटपुट प्राप्त हुआ है जो इसके लिए नारी शक्ति के संदर्भ में जो भी योजनाएं चलाई जा रही हैं। महिला उद्यमियों को 30 करोड़ मुद्रा योजना संवितरित किए गए हैं। 10 वर्षों में उच्चतर शिक्षा की महिलाओं के लिए नामांकन 28% की वृद्धि की गई है। स्टेम पाठ्यक्रम में महिलाओं को 43% नामांकन किया गया है। 43 लाख स्व सहायता समूहों की सहायता से 1 करोड़ महिलाएं लखपति दीदी बनी हुई हैं। तो इसमें सबसे बड़ा रेशियो क्या रहा है कि 1 करोड़ जो आपकी महिलाएं हैं वह लखपति दीदी बनी हुई हैं। अब इसमें श्रम बल में महिलाओं की भागीदारी को बढ़ाने के संदर्भ में देखा जाए तो 2017-18 में यह 23.3% थी और जो आपके यहाँ 2022-23 में आके वह 37.0% हो गई है, जो कि इसमें काफ़ी बड़ा रेशियो है। अब आता है आपका नेक्स्ट अमृतकाल की कार्यनीति के बारे में। अमृतकाल की कार्यनीति के संदर्भ में आपका सबसे पहले आता है संधारणीय विकास। संधारणीय विकास के संदर्भ में आता है कि वर्ष 2070 तक निवल शून्य की प्रतिबद्धता को पूरा करना, पवन ऊर्जा के लिए व्यवहार्यता अंतर्निधियन होना, कोयला गैसीकरण और तरलीकरण क्षमता की स्थापना करना, सीएनजी, पीएनजी और संपीड़ित बायोगैस का चरणबद्ध अनिवार्य मिश्रण होना, बायोमास एकत्रीकरण, मशीनीकरण की खरीद के लिए वित्तीय सहायता होना। तो ये 2070 तक के लिए निवल शून्य की प्रतिबद्धता को पूरा करना है। फिर आपका नेक्स्ट आता है अमृतकाल की कार्यनीति में कि छत पर सौर ऊर्जा प्रणाली की स्थापना के संदर्भ में। छत पर सौर ऊर्जा प्रणाली जो कि प्रति माह 300 यूनिट फ्री बिजली पाने में 1 करोड़ परिवारों को सहायता दी गई है। सार्वजनिक परिवहन नेटवर्क के लिए ई बसों को अपनाया गया है। ई वाहन के विनिर्माण और चार्जिंग द्वारा ई वाहन इकोसिस्टम को मजबूत बनाया गया। पर्यावरण के अनुकूल विकल्पों में सहायता के लिए बायो मैन्युफैक्चरिंग, बायो फाउंड्री की नई योजना की शुरुआत की गई है। चलिए तो अब देखते हैं कि गैर जीवाश्म ईंधन पर आधारित विद्युत उत्पादन क्षमता के प्रतिशत के बारे में देख लेते हैं कि यह जो प्रतिशत जो दिया गया है 2004 में आपका 30.4% था, जो कि आपके विद्युत उत्पादन का था। फिर आपका 2014 में आके बत्तीस दशमलव तीन परसेंट हुआ, फिर नवंबर 2023 में आपका तैंतालीस दशमलव नौ परसेंट हुआ। और इसी के साथ ही पी एम यू वाई के तहत आपको 10 करोड़ बिजली एल पी जी कनेक्शन जारी किए गए हैं, 10 करोड़ से अधिक। फिर आता है उजाला के तहत छत्तीस दशमलव नौ करोड़ एल ई डी बल्ब, बहत्तर दशमलव दो लाख एल ई डी ट्यूबलाइट और तेईस दशमलव छः लाख ऊर्जा कुशल पंखों का वितरण किया गया है। तो ये डेटा आपको याद करना है क्योंकि ये सौर ऊर्जा से रिलेटेड है और सौर ऊर्जा से क्वेश्चन ज़्यादातर पूछे जाते हैं। तो इस तरीके का जो कुछ कुछ डेटा है आपको याद करना है क्योंकि आपके आगामी एग्ज़ाम में ये पूछा जाएगा। आपका जैसे मार्च में, अभी फरवरी के एग्ज़ाम में तो नहीं आएगा, लेकिन मार्च अप्रैल में जो एग्ज़ाम है उसमें अंतरिम बजट से आपके क्वेश्चन आएंगे। एस एन एल पी के तहत एक दशमलव तीन करोड़ L E D street light लगाई गई है, तो इसके संदर्भ में है। अब आता है आपका अमृत काल की कार्यनीति के संदर्भ में, आपका दूसरा आता है अवसंरचना और निवेश के संदर्भ में कि लॉजिस्टिक कार्यकुशलता बढ़ाने तथा लागत को कम करने के लिए पीएम गति शक्ति के अंतर्गत तीन बड़े रेलवे कॉरिडोर कार्यक्रमों को लागू करना। इसमें द्विपक्षीय निवेश समझौते के माध्यम से निवेश बढ़ावा, निवेश को बढ़ावा देना। तीसरा आता है उड़ान योजना के अंतर्गत मौजूदा हवाई अड्डों का विस्तार तथा नए हवाई अड्डों का व्यापक विकास करना। फिर आता है कि मेट्रो और नमो भारत के द्वारा शहरों के परिवर्तनों को बढ़ावा देना है, इसका ये प्रमुख मेजर फैक्टर है। अब आता है पूंजीगत व्यय में वृद्धि के संदर्भ में देखा जाए तो इसमें कैपिटल एक्सपेंडिचर ये दिखाया गया और इसमें कैपिटल किस तरीके से ये रेज की हुई है जीडीपी के संदर्भ में, उसमें है कि फाइनेंशियल ईयर 18 में, मतलब 2018 में, 2019 में, फिर बीच में जो आपकी यहाँ आके फाइनेंशियल फाइनेंस ईयर आपका 2024 और 2025 में अनुमानित की गई है, जो कि आपके 9 से ऊपर है, मतलब ये 10-11 के आसपास होगी और ये भी ग्यारह साढ़े ग्यारह के आसपास इसको एक रेशियो में दिखाया गया। इसमें जीडीपी का जो प्रतिशतता के रूप में कैंपेक्स से दिखाया गया और ये लाख करोड़ रुपए में इसको दिखाया गया। अब आता है एफडीआई के अंतर्प्रवाह को दोगुने करने के संदर्भ में कि एफडीआई का जो अंतर्प्रवाह है वह 2005 से 2014 के बीच आपका ये दो सौ अंठानवे रहा है और 2014 से 2023 के बीच पाँच सौ छियानवे रहा हुआ है। अब आता है भौतिक अवसंरचना में क्या सुधार हुआ है। भौतिक संरचना में आपका जो सुधार हुआ है नेशनल हाईवे के संदर्भ में आपका फाइनेंशियल ईयर 2015 में इतना था, कितना संतानवे हज़ार नौ सौ इकहत्तर, और अभी जो 2022 में आपका एक लाख चवालीस हज़ार छः सौ चौंतीस हो गया। फिर आता है आपका cargo traffic at major port के बारे में जो मिलियन टन में दिया गया है। फिर आते जो कि आपका 2015 में पाँच सौ इक्यासी दशमलव तीन था और इसमें 22 में 720 हो गया। फिर आता है इलेक्ट्रिक रेल रूट में दो बाईस हज़ार दो सौ चौबीस, ये आपका 15 में था, फिर आपका 22 में पचास हज़ार तीन सौ चौरानवे हो गया। फिर आता है एयरक्राफ्ट मूवमेंट जो कि मिलियन टन में दिया गया है, जिसमें आपका 2015 में 16 था, 2022 में आके 2025 हो गया है, 25 हो गया है। फिर आता है आपका नंबर ऑफ एयरपोर्ट की संख्या जो कि सर्वाधिक इसमें बदलाव हुआ है, आपका नेशनल हाईवे में भी सर्वाधिक बदलाव हुआ है और दूसरा आपका इसमें बदलाव हुआ है, इसमें भी हुआ है इलेक्ट्रिक रेल रूट में, जो कि आपका डबल ही हो गया। जैसे इसमें जो नंबर ऑफ एयरपोर्ट पहले चौहत्तर थे 2015 में और अभी कितने हो गए हैं, एक सौ उनचास हो गए। अब आता है अमृतकाल की कार्यनीति का जो तीसरा पॉइंट आता है समावेशी विकास के संदर्भ में। समावेशी विकास के संदर्भ में आपका आता है कि रोजगार सृजन सहित तेजी से विकास में राज्यों को सहायता के लिए आकांक्षी जिला कार्यक्रम शुरू किया गया था। तो आकांक्षी जिला कार्यक्रम में कितनी रेशियो प्राप्त किया गया है कि इसमें समावेशी विकास के संदर्भ में जिलों में विकास जो किया गया है टोटल आपके 112 जिलों में विकास किया गया। चलिए तो इसके 2018 और अक्टूबर 2023 तक के डेटा को जान लेते हैं कि गर्भावस्था की प्रथम तिमाही में प्रसव पूर्व देखभाल के लिए पंजीकृत महिलाओं का प्रतिशत 2018 में अड़सठ था और 2023 तक आके आपका नवासी उन्यासी हो गया है। फिर आता है आपका प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के अंतर्गत प्रति लाख जनसंख्या में नामांकितों की संख्या कितनी रही है, जिसमें एक हज़ार सात सौ सैंतीस है दो हज़ार अठारह के अकॉर्डिंग और आपका 2023 के अकॉर्डिंग तेरह हज़ार एक सौ पंचानवे रहा है। तो इसके संदर्भ में आकांक्षी जिले जो आपके 112 थे इसके संदर्भ में बताया गया। अब आता है आपका दूसरा सेक्टर, नेक्स्ट सेक्टर स्वास्थ्य के बारे में। स्वास्थ्य के संदर्भ में आता है कि बालिकाओं को 9 से 14 वर्ष के सर्वाइकल कैंसर के टीकाकरण के लिए प्रोत्साहित करना है। बेहतर पोषण उपलब्धता, बचपन में आरंभिक देखभाल और विकास के लिए सक्षम आंगनबाड़ी एवं पोषण 2.0 तेजी लाई जाएगी। मिशन इंद्रधनुष के टीकाकरण प्रयास के लिए you win platform को आरंभ किया जाएगा और आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत सभी आशा कर्मियों, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं को स्वास्थ्य बीमा प्रदान किया जाएगा। अब आता है अमृतकाल की कार्यनीति ही ये चल रही है, जिसमें दूसरा आता है आपका समावेशी विकास। समावेशी विकास में आपका आवासन के संदर्भ में देखा जाए तो प्रधानमंत्री आवास योजना ने, जो कि ग्रामीण स्तर पर तीन करोड़ आवास के लक्ष्य को प्राप्त करने के निकट है और अगले पाँच वर्षों में दो करोड़ अतिरिक्त आवास का लक्ष्य रखा गया है। अपना घर या खरीदने या बनाने के लिए मध्यम वर्ग को प्रोत्साहित करने हेतु मध्यम वर्ग में आवास योजना प्रारंभ की गई है और पी एम ए वाई के लिए अधिक आवंटन किया गया है, जिसमें 2023-24 में आपका उन्यासी हज़ार पाँच सौ नब्बे है और आपका 24-25 में जो अनुमानित किया गया है अस्सी हज़ार छः सौ इकहत्तर करोड़ रुपए है। फिर आता है आपका पर्यटन के संदर्भ में कि पर्यटन के संदर्भ में आपको कारोबार को आकर्षित करने और स्थानीय उद्यमशीलता के अवसरों को बढ़ावा देने के लिए ऐतिहासिक पर्यटन स्थलों का विकास आरंभ करने हेतु राज्यों को प्रोत्साहित किया जाएगा। विकास को बढ़ावा देने के लिए दीर्घकालिक दीर्घकालिक ब्याज मुक्त उपलब्ध ऋण उपलब्ध कराया जाएगा और 60 स्थानों पर जी ट्वेंटी की बैठकें करके वैश्विक दर्शकों को भारत की विविधता भी दिखाई गई है। जो आपकी जी ट्वेंटी की अध्यक्षता अभी भारत के द्वारा की गई है, तो वहाँ 20 जी ट्वेंटी की आपकी टोटल 60 स्थानों पर बैठक हुई, जिसमें वैश्विक में भारत की विविधता को इसमें दिखाया गया। लक्षद्वीप सहित अन्य द्वीपों में पत्तन कनेक्टिविटी, पर्यटन अवसंरचना और सुविधाओं के लिए परियोजनाएं आरंभ की जाएंगी। तो इसमें लक्षद्वीप को आपको फोकस केंद्र में रखा गया है कि इससे रिलेटेड और भी आपके जो आयरलैंड होंगे वहाँ पर पर्यटन अवसंरचना और सुविधाओं के लिए परियोजनाएं आरंभ की जाएंगी। फिर आता है आपका इसमें कृषि और खाद्य प्रसंस्करण के संदर्भ में कि कृषि और खाद्य प्रसंस्करण के संदर्भ में पहला आता है कि सरकार फसल कटाई के क्रियाकलापों में निजी और सर्वकारी निवेश को बढ़ावा देगी। नैनो डीएपी का प्रयोग सभी कृषि जलवायु क्षेत्रों में बढ़ाया जाएगा। आत्मनिर्भर तिलहन अभियान, तिलहनों की आत्मनिर्भरता हासिल करने हेतु कार्यनीति तैयार की जाएगी। डेयरी विकास के लिए व्यापक कार्यक्रम तैयार किया जाएगा और प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के कार्यान्वयन का विस्तार किया जाएगा ताकि जल कृषि उत्पादकता, दोहरे निर्यात, रोजगार के पर्याप्त अवसरों को बढ़ावा दिया जाएगा और पांच एकीकृत एक्वा पार्क भी स्थापित करना है, इसका ये लक्ष्य रहा है। अब आता है, चलिए तो जान लेते हैं नीली क्रांति के लिए कितना खर्च आवंटित किया गया है और इसमें इसके बीपीएम सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण उद्यम विकास योजना के लिए अधिक आवंटन के बारे में जान लेते हैं कि जो आपका 2025-26 में इसका मतलब 2023-24 में आपका 2025 नीली क्रांति के लिए आवंटन था और 2024-25 में इसका जो अनुमानित था है वह है नीली क्रांति के लिए अधिक आवंटन वह दो हज़ार तीन सौ बावन रहा है, जो कि उसमें कितना बढ़ा हुआ है टोटल दो से ढाई सौ के आसपास इसमें बढ़ाया किया गया है। फिर आता है आपका पीएम सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण उद्यम विकास योजना के लिए अधिक आवंटन, जिसमें 2023-24 में छः सौ उनतालीस करोड़ रुपए है और 2024-25 में 880 करोड़ इसमें अनुमानित किया गया। अब आता है आपका नेक्स्ट भारतीय अर्थव्यवस्था के लचीला निष्पादन के बारे में। अब इसमें जीडीपी के रूप में आपका सीएडी को कम करने के संदर्भ में और बेरोजगारी के संदर्भ में, तो सबसे पहले इसमें जीडीपी के प्रतिशत को जान लेते हैं, जो जीडीपी के प्रतिशत के रूप में सीएडी को कम करने के संदर्भ में कि आपका जो फाइनेंशियल ईयर 2014 से इसमें 2024 तक दिखाया गया है, तो जो आपका 2024 है उसमें सर्वाधिक कम आया है, मतलब कि ये आपका आया है, इसके अंतर्गत देखा जाए तो आपका एक परसेंट से भी कम है, तो 0.8 या 9 के संदर्भ में रहेगा। और इसमें सर्वाधिक जो हुआ था वो आपका हुआ था इसमें 2.1 के संदर्भ में हुआ था 2019 में, और फिर आपका 2023 जो आपका 23 है उसमें आपका आया हुआ है ये 2 के आसपास ही 2000 में रहेगा। तो इसमें सीएडी को इतना कम किया जाएगा और कम जैसे ये तो आपका अनुमानित दिया गया है का, लेकिन 2023 में इतना किया गया। अब आता है आपका बेरोजगारी की दर को कम करने के संदर्भ में। बेरोजगारी जो आपकी कम हुई है, इसमें 2017-18 से 2023 22-23 का अनुमान दिखाया गया है कि आपका 2017-18 में आपका 6.1 प्रतिशत था, फिर 2018-19 में 5.8 प्रतिशत आया, 19-20 में 4.8 प्रतिशत, 20-21 में 4.2, 21-22 में 4.1 और आपका 2022-23 में 3.2 प्रतिशत आया हुआ है, जो कि बेरोजगारी की दर को कम किया गया। अब आपका आता है कि सकल अग्रिमों के लिए प्रतिशत के रूप में में जी एन पी ए कम करने के संदर्भ में को आपका जो जी एन पी ए है वह सितंबर 2023 तक के डेटा को दिखाया गया कि आपका 2014 से 2023 तक का है, जिसमें 2014 में आपका था 3.8, जो अभी आके प्रेजेंट में कितना हो गया है 3.2 हुआ है, और सर्वाधिक कब था ये आपका 2018 में था। अब आता है आपका नेक्स्ट डिजिटल लेन देन का बढ़ता आकार के संदर्भ में कि डिजिटल लेन देन आपके काफ़ी इसमें इंक्रीज हुआ है कि 2018 से 2024 के संदर्भ देखा जाए तो इसमें सर्वाधिक जो वृद्धि हुई है हर बार ही बढ़ता ही गया है, ये रेशियो जो है आपका बढ़ता ही गया है, मतलब इसमें इंक्रीज हुआ है ना कि कहीं पे डिक्रीज हुआ है। इसका लेवल एक सा ही रहा है, जो कि एक इस तरीके का लेवल रहा है। तो इसमें जो अभी प्रेजेंट में रहा है वह 1300 करोड़ के आसपास का अभी पहुंच गया है, क्योंकि इसमें जो रेशियो दिया है वह चार से चार हज़ार, जीरो से चार हज़ार, चार हज़ार से आठ हज़ार, आठ हज़ार से बारह हज़ार और सोलह हज़ार तक का दिया है। तो अभी जो अगर इसके रेशियो से देखा जाए तो ये जो रेशियो है वह तेरह हज़ार या चौदह हज़ार के, तेरह से चौदह हज़ार के बीच में है, जो कि आपकी फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार चौबीस के संदर्भ में और 2023 में आपका ये पहुंचा हुआ है बारह हज़ार तक आपका 2024 में पहुंचा, तेईस में पहुंचा हुआ है। अब आता है आपका औसत मासिक सकल जीएसटी संग्रहणों में वृद्धि के बारे में कि जो 2018 में वृद्धि थी वह 0.9 थी, 0.9 लाख करोड़ थी, और अभी जो 2024 में 1.7 लाख करोड़ अनुमानित की गई है और 1.5 जो है वह 1.5 लाख करोड़ आपके इसमें औसत मासिक सकल जीएसटी संग्रहणों में वृद्धि की गई है, जो कि आपका 2023 में रियल डेटा के अकॉर्डिंग। अब आता है हेडलाइन मुद्रास्फीति में गिरावट के बारे में। जो मुद्रास्फीति में गिरावट है आपकी सर्वाधिक जो गिरावट आई हुई है आपकी 2019 में आई हुई थी और अभी 2023 में 6.7 प्रतिशत रही है और सर्वाधिक 2004 में जो देखी गई थी वह नौ दशमलव चार प्रतिशत थी। फिर उसके बाद घटते घटते आपकी 2019 में सर्वाधिक घटी, फिर आपकी बढ़ते ऊपर अप्स एंड डाउन का ये सिनेरियो चलता रहा, तो आपका 2023 में 6.7 प्रतिशत है और 2024 में 5.7 इसके अनुमानित दिया गया। अब आता है आपका नेक्स्ट कि कराधानों के सुधारों में उपलब्धियों के बारे में जानते हैं कि प्रत्यक्ष कर संग्रहण में पिछले दस वर्षों में तीन गुना से अधिक वृद्धि हुई है। विवरण तालिक दाखिलकर्ताओं की संख्या दो दशमलव चार गुना बढ़ी है। तेज रिफंड या प्रतिदाय या धन वापसी विवरणियों की औसत संसाधन समय तिरानवे दिवस या दो हज़ार तेईस चौबीस चौदह से कम होकर दस दिवस तक रह गया है। औसत सकल मासिक जीएसटी संग्रहण वित्त वर्ष 2024 में दो गुना बढ़कर एक दशमलव छियासठ लाख करोड़ रुपए हो गया है और राज्य राजस्व की कर वाईसी ज़ीरो दशमलव बहत्तर जो कि बाहर 2012 से 16 से बढ़कर जीएसटी के बाद की अवधि में 2017 से 23 में या एक दशमलव दो दो परसेंट हो गई है, जिसमें उपभोक्ताओं को हित लाभ, इसमें रसद लागत और अधिकांश वस्तुओं की सेवाओं के मूल्य में कमी होगी, तो इसके संदर्भ में आता है। अब आता है आपका जीएसटी के बारे में सकारात्मक भावना के बारे में। जीएसटी के संदर्भ में क्या सकारात्मक भावना रही है कि चौरानवे परसेंट उद्योग पट्टाकर्ता जीएसटी में पारगमन को मोटे तौर पर सकारात्मक मानते हैं और 80 परसेंट प्रत्युत्तरदाता महसूस करते हैं कि जीएसटी से आपूर्ति श्रृंखला स्थिमीकरण हुआ है, इसके संदर्भ में आता है। फिर आता है 2019 के संदर्भ में जो गिरावट आई हुई है, आयात निर्गम समय में गिरावट आई हुई है, उसके संदर्भ में जैसे इनलैंड कंटेनर डिपो में सैंतालीस परसेंट की, एयर कार्गो परिषद में 28 परसेंट की और बंदरगाहों में आपकी 27 परसेंट की गिरावट आई हुई है। फिर आता है आपका कर प्रस्ताव के बारे में। कर प्रस्ताव के संदर्भ में आपका आता है कि कराधान में निरंतरता के संदर्भ में देखा जाए तो स्टार्टअप और सार्वजनिक संपदा निधियों या पेंशन निधियों द्वारा किए गए निवेशों में कतिपय करहित लाभ दिनांक इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस को पूर्व में कालातीत हो रहे कुछ आईएफएससी यूनिटों को दी जा रही छूटों में इकतीस तीन दो हज़ार पच्चीस तक बढ़ाया गया है। तो ये कराधान में निरंतरता के संदर्भ में। फिर बकाया प्रत्यक्ष कर मांग में छूट क्या दी गई है इसमें कि वित्त वर्ष दस तक, वित्त वर्ष दस तक के बकायों को पच्चीस हजार तक की छूट दी गई और वित्त ग्यारह से पंद्रह के लिए दस हजार तक की छूट है, जिसमें आपका क्या लाभ होने की आशा है कि इसमें एक करोड़ करदाताओं को लाभ होने की आशा है। फिर आता है आपका कि पुराने कर दरों को बनाए रखा गया है, जैसे आपके जो पुराने कर दर थे उनको कोई चेंजेस नहीं किया गया। एक पहला कि जैसे आयात शुल्क सहित प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर मौजूदा घरेलू कंपनियों में निगम कर माइनस टू टू परसेंट और कुछ नई विपणन कंपनियों में पंद्रह परसेंट रहा है। नई कर व्यवस्था के अंतर्गत सात लाख रुपए तक के आय कर वालों को कोई देयता नहीं रखी गई है, तो ये पुराने करदाताओं के लिए रखा गया है। फिर आता है आपका कि रुपया कहाँ से आता है, कहाँ से जाता है, इससे ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आखिर रुपया कहाँ से आता है। इसके संदर्भ में ये सर्वाधिक रुपया कहाँ से आता है, तो आपका जो सर्वाधिक रुपया है वह उधार और अन्य देताओं से आता है, जो कि आपका 28 परसेंट आता है। फिर आपका आता है आय कर से 19 परसेंट आता है। फिर जो आपका जीएसटी एवं अन्य कर से आपका 18 परसेंट आता है। तो इस पहले क्या होता था, सबसे पहले आपका निगम कर से सर्वाधिक पैसा आता था, लेकिन अभी प्रेजेंट में आपका जो ज़्यादा पैसा कहाँ से आ रहा है, उधार एवं अन्य करदाताओं से, देताओं से, जो कि अट्ठाईस परसेंट है, जीएसटी से एवं अन्य से अठारह परसेंट, आयकर से उन्नीस परसेंट। पहले नंबर पर आपका ये आता है, दूसरे पर ये आएगा, तीसरे नंबर पर ये आएगा, फिर उसके बाद चौथे नंबर पर ये आएगा आपका, उसके बाद पाँचवें नंबर पर कर भिन्न प्राप्तियाँ, फिर उसके बाद आपका सीमा केंद्रीय उत्पाद शुल्क ये सिक्स नंबर पर आएगा, सीमा शुल्क आपका सेवन नंबर पर और कर ऋण भिन्न पूंजीगत प्राप्तियाँ आपका आठवें नंबर पर आएगा। तो इस तरीके से आएगा, जिसमें आपका सर्वाधिक पैसा आता है उधार एवं अन्य देवताओं से, फिर आता है आपका ऐसे आय, आयकर से, आयकर के बाद आता है आपका जीएसटी एवं कर से, फिर इसके बाद जीएसटी के बाद से आपका आता है कॉरपोरेशन कर से, फिर आता है आपका केंद्रीय उत्पाद शुल्क से, इसके बाद सीमा ए, सीमा शुल्क से, ऋण भिन्न पूंजीगत प्राप्तियों से आपके कर की अदायगी होती है। तो ये कर का एक रूपरेखा दिखाया गया है, जिसमें पहले नंबर पर आपका यही उधार एवं देवता है, दूसरे नंबर पर आपका जीएसटी, दूसरे नंबर पर आयकर और तीसरे नंबर पर जीएसटी है। फिर आता है आपका नेक्स्ट कि रुपया कहाँ जाता है, कहाँ जाता है इसके बारे में देखते हैं। रुपया कहाँ जाता है के संदर्भ में सर्वाधिक जो रुपया है आपका सोलह, सर्वाधिक रुपया जो है आपका ब्याज भुगतान में भी जाता है और करों और शुल्कों के राज्य का भाग जो होता है वो भी जाता है। तो ये दोनों में बीस बीस परसेंट जाता है। तो सर्वाधिक किसमें, ब्याज भुगतान में और करों और शुल्कों के राज्य के भाग में। फिर दूसरे नंबर पर आपका कहाँ जाता है, वह केंद्रीय क्षेत्र की जो योजनाएं चलाई जा रही हैं उसमें आपका पैसा जाता है सोलह परसेंट। फिर आता है आपका तीसरे नंबर पर अन्य व्यय जो होते हैं उसमें आपका नौ परसेंट खर्च जाता है। फिर आता है केंद्र द्वारा प्रायोजित योजनाएं और वित्त आयोग और अन्य अंतरण में आपका आठ परसेंट रुपया जाता है। फिर आपका छः परसेंट जो जाता है आपका सब्सिडी के संदर्भ में जाता है, रक्षा के क्षेत्र में आठ परसेंट जाता है तो और पेंशन में आपका चार परसेंट जाता है। तो ये प्रमुख आपके डेटा दिए गए हैं, इसके संदर्भ में है कि किस क्षेत्र में कितना रुपया जाता है। तो सर्वाधिक रुपया किस क्षेत्र में जाता है, ब्याज कहाँ आता है, ब्याज भुगतान से आपका सर्वाधिक आता है और करों एवं शुल्कों में राज्य के भाग से आता है। तो ये दो मेजर रीजन है जहाँ से आपका रुपया आता है, रुपया का जाता है आपका इन दो में। फिर आता है आपका नेक्स्ट कि इसमें दूसरे नंबर पर क्या है आपका केंद्रीय क्षेत्र की योजना है, वहाँ पर आपका रुपया सर्वाधिक जाता है। इसके बाद आपका रक्षा क्षेत्र केंद्र द्वारा प्रायोजित योजना है, वित्त आयोग और अन्य अंतरण में आपका रुपया जाता है थर्ड नंबर पे और फोर्थ नंबर पे। अन्य व्यय में आपका नाइन परसेंट है जो कि आपका थर्ड नंबर पे है। पेंशन में आपका चार परसेंट जाता है, सब्सिडी में छः परसेंट जाता है। तो इस तरीके से आपका रुपया यहाँ से आता है। तो इस संदर्भ में अब आता है विभिन्न मंत्रालयों के लिए आवंटन के बारे में कि किस मंत्रालय को कितना रुपया आवंटित किया गया। तो आपका रक्षा मंत्रालय को छः दशमलव दो लाख करोड़ आवंटित किए गए। फिर आता है आपका सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय को दो दशमलव अठहत्तर लाख रुपए।
आवंटित लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए। रेल मंत्रालय को दो दशमलव पचपन लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए। फिर आता है आपका उपभोक्ता मामले और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय को दो दशमलव तैंतीस लाख रुपए आवंटित किए गए हैं। गृह मंत्रालय को दो दशमलव जीरो तीन लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए। ग्रामीण विकास मंत्रालय को एक दशमलव सतहत्तर लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए। इसके बाद रसायन उर्वरक मंत्रालय को एक दशमलव अड़सठ परसेंट लाख रुपए आवंटित किए गए। संचार मंत्रालय के लिए एक दशमलव सैंतीस लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के एक दशमलव दो सात परसेंट रुपये आवंटित किए गए। अब आता है प्रमुख स्कीमों के लिए आवंटित किया गया है, जैसे महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना में ये इसे पहले 2023-24 में साठ हज़ार किया गया था, इसे 24-25 में आपके बजट अनुमान के अकॉर्डिंग आपका छियासी हज़ार करने का किया गया है। Ayushman Bharat P M G A Y में बहत्तर सौ दो हज़ार तेईस चौबीस के संदर्भ में और इसमें पचहत्तर सौ दो हज़ार चौबीस पच्चीस के संदर्भ में है। फिर आता है उत्पादन समृद्ध प्रोत्साहन योजना के संदर्भ में दो हज़ार तेईस चौबीस में यह चार हज़ार छः सौ पैंतालीस है और चौबीस पच्चीस में आपका बासठ सौ है। फिर आता है आपका सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले विनिर्माण पारितंत्र के विकास हेतु संशोधित कार्यक्रम है, उसमें आपका दो हज़ार तेईस चौबीस में तीन हज़ार है और दो हज़ार चौबीस पच्चीस में आपका छः हज़ार नौ सौ तीन है। फिर आता है आपका सौर ऊर्जा ग्रिड के संदर्भ में, जो कि आपका दो हज़ार तेईस चौबीस में जो आता है वह चार हज़ार नौ सौ सत्तर है और दो हज़ार चौबीस पच्चीस में आठ हज़ार पाँच सौ है। फिर आता है राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन के संदर्भ में आता है कि आपका दो हज़ार तेईस चौबीस में दो सौ संतानवे और चौबीस पच्चीस में आपका आता है छः सौ इसमें किया गया। फिर आता है प्राप्तियां और व्यय के बारे में जानते हैं कि राजस्व प्राप्तियां और राजस्व व्यय कितना रहा है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि वर्तमान में राजस्व प्राप्तियां कितनी रही हैं या राजस्व व्यय क्या रहा है। तो आपका इसमें दो हज़ार बाईस तेईस का दिखाया गया जो कि एक्चुअल है आपका तेईस दशमलव आठ परसेंट है, आठ लाख करोड़ रुपए है राजस्व प्राप्ति है। इसमें बजट जो आपका दो हज़ार तेईस चौबीस के अकॉर्डिंग दिखाया गया छब्बीस दशमलव तीन, जो तेईस चौबीस में आपका सत्ताईस और इसमें चौबीस पच्चीस में आपका तीस परसेंट दिखाया गया है। तो ये अनुमानित के तौर पर दिखाया गया, जो एक्चुअल डेटा है वो आपको याद करना है कि आपका तेईस दशमलव आठ परसेंट है। अब आता है पूंजीगत प्राप्तियों में, अभी आपको एक्चुअल डेटा याद करना है जो कि आपका दो हज़ार बाईस तेईस में अठारह दशमलव एक परसेंट रहा है और अनुमानित कितना है अठारह दशमलव सात परसेंट दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए। पूर्वानुमानित जो है वह दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए सत्रह दशमलव नौ है और इसमें चौबीस पच्चीस के लिए सत्रह दशमलव आठ है। तो ये पूंजीगत प्राप्तियां और राजस्व प्राप्तियों में पूर्वानुमानित और अनुमानित और जो एक्चुअल है उन सबको दिखाया गया है। अब आता है आपका राजस्व व्यय के संदर्भ में, जिसमें राजस्व व्यय जो आपका एक्चुअल है दो हज़ार बाईस तेईस में चौबीस तीस दशमलव पाँच है और 2023-24 में जो अनुमानित है 35 है, वह पूर्वानुमानित जैसे 35.4 है और इसमें अनुमानित दिया गया 36.5 है। तो इस तरीके से प्रभावी पूंजीगत व्यय के संदर्भ में 2022-23 में आपका 10.5 है, 2023-24 में 13.7, 2023-24 में दो बारह दशमलव सात और 24-25 के लिए जो अनुमानित किया गया है वह पंद्रह दशमलव जीरो परसेंट किया गया है, जो कि लाख करोड़ रुपए में है। यहाँ पर ये टॉपिक फिनिश होता है। बजट से संबंधित जो भी टॉपिक था वो आपको कवर करता है कि आपका बजट से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएंगे इस टॉपिक से आपके सभी क्वेश्चन क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि इसी तरीके के ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और बजट कब पेश किया गया था, कब क्या हुआ था, तो इसमें स्टार्टिंग में हमने कुछ फैक्चुअल पॉइंट भी बताए हुए हैं जो कि आपके सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। आप तब तक इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।